भाइयों नमस्कार, मैं अंकुश देवल आपके अपने यूट्यूब चैनल व फेसबुक पेज lovekisan में आप सभी का स्वागत है। भाइयों आज मैं बताऊंगा गन्ने में ऐसे खादों का प्रयोग के बारे में बताऊंगा जिससे गन्ने की फसल बहुत ही शानदार होकर चले और पैदावार बहुत बढ़िया लगभग 100 प्लस जा हो। मैं तो यही कहूँगा कि सब किसानों की फसल 100 प्लस हो गन्ने की, और मैं यही कोशिश करता हूँ कि कम लागत में अच्छी पैदावार कैसे निकले। मैं ज़्यादातर यही बताता हूँ, लेकिन आज मैं थोड़ा सा अधिक खर्च में गन्ने की फसल कैसे लें, क्योंकि किसान भाइयों के कॉल भी आ रहे हैं और कमेंट भी आते हैं कि भाई तुम तो बहुत ही सस्ते टॉनिक और खाद बताते हो। तो भाइयों आज मैं थोड़ा सा हैवी डोज बता रहा हूँ, अगर आप इसका प्रयोग करेंगे तो बहुत ही शानदार फसल आपकी गन्ने की निकलेगी, लेकिन थोड़ा सा महंगा डोज है। आप फिर ये मत कहना कि आपने लागत बढ़वा दी। तो भाइयों इस चीज़ का आप पहले ही ध्यान रख लें। अगर आपको वीडियो पसंद ना आए और अगर आप खाद ये यूज़ ना करना चाहें तो कमेंट में ही बता सकते हैं। तो भाइयों आपको क्या करना है, और गन्ने की फसल पक्का है, अगर आप मेरी तरीके से जैसे मैं बता रहा हूँ वीडियो में ऐसे ये डोज डाल लेंगे खादों की तो गन्ने की फसल बहुत ही बढ़िया होकर शानदार होकर चलेगी। तो भाइयों आपको क्या लेना है, आपको लेना है भाइयों एन पी के बारह बत्तीस सोलह। जो एन पी के आता है भाइयों, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। इसमें नाइट्रोजन बारह परसेंट होती है, फास्फोरस बत्तीस परसेंट और पोटास पोटास सोलह परसेंट। इसका यूज़ करना है। ये डोज बता रहा हूँ भाइयों मैं एक एकड़ के लिए, और इसमें आपको एक एकड़ में दो बैग एन पी के लेना है और एक बैग पचास किलो का आता है, तो ये आपका सौ के जी लगभग एक कुंटल एन पी के हो गया, दो बैग। और भाइयों इसमें क्या यूज़ करना है, इसमें यूज़ करना है भाइयों आपको एरीज कंपनी का कॉम्बी कैल। भाइयों बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है, इसमें कैल्शियम पाया जाता है छब्बीस पॉइंट पाँच परसेंट और इसमें अन्य पोषक तत्व भी पाए जाते हैं कैल्शियम के साथ, इसलिए ये बहुत ही बढ़िया कॉम्बी कैल हो जाता है। तो भाइयों इसमें क्या करना लेना, इसमें होता है ferrous, manganese, zinc, copper, boron, molybdenum. और भाइयों ये उच्चतम दक्षता के साथ कैल्शियम और अन्य पोषक तत्वों की आपूर्ति करता है, इसलिए ये बहुत ही बेस्ट रिजल्ट इसके आते हैं। तो भाइयों ये इसमें इसका प्रयोग आपको करना है, ये आपको लेना है भाइयों आठ किलोग्राम, आठ किलोग्राम लेना है भाइयों एक एकड़ के लिए। ध्यान रखना आठ किलोग्राम एक एकड़ के लिए ये लेना है और इसे एन पी के खाद में मिलाकर यूज करना है, समझे। इसके साथ और तीसरा क्या लेना है मैं उसके बारे में भी आपको बताऊंगा, लेकिन ये आपको एन पी के में ही मिलाना है कॉम्बी कैल, और आठ के जी ये लेना है, इस बात का आप ध्यान रखें भाइयों। इसके साथ आपको लेना है और लाटू।
लाटू ये आता है भाइयों सुमिटोमो कंपनी का। इसमें क्या करना है भाइयों, आपको ये लेना है भाइयों आपको पाँच से छः किलोग्राम प्रति एकड़। ये चार किलोग्राम का पैकेट आता है। अगर आप चार ही किलोग्राम गिरना चाहते हैं तो वो भी ठीक है, लेकिन अगर पाँच से छः किलोग्राम गिर लेंगे तो उसके रिजल्ट और भी बढ़िया आएंगे। इसमें भाइयों ह्यूमिक एसिड पाया जाता है, सीवीड पाया जाता है, विटामिन पाए जाते हैं, अमीनो एसिड पाया जाता है। ये कई प्रकार के इसमें amino acid, humic acid, seaweed, vitamin पाए जाते हैं। तो भाइयों ये और भी बढ़िया काम करता है। ये पौधों की जड़ों का इतना विकास करता है और पौधों में ऐसी इम्यूनिटी लाता है कि रोग प्रतिरोधक क्षमता आपकी इसकी गन्ने की आपके बढ़ जाएगी और बहुत ही बढ़िया हरा भरा होकर गन्ना चलेगा। तो भाइयों ये भी लाटू भी आपको सुमिटोमो कंपनी का, ये लाटू ना मिले तो आपके यहाँ कोई और कंपनी का ये मिल जाए तो वो भी बढ़िया है। तो ये भाइयों आपको यूज़ करने हैं तीनों प्रोडक्ट एक साथ मिला के, एन पी के, कॉम्बिकैल और लाटू, तीनों प्रोडक्ट एक साथ मिला के यूज़ करने हैं। एन पी के दो बैग लेना है एक एकड़ में, कॉम्बिकैल आठ किलो लेना है एक एकड़ में, लाटू लेना है पाँच से छः किलोग्राम एक एकड़ में। आप भाइयों इनका सबका एक जगह मिलाकर और इसे यूज़ करना है। भाइयों इसमें यूरिया बिल्कुल ना मिलाएं, कभी आप गलती करने की यूरिया मिलाएं तो भाइयों यूरिया बिल्कुल ना मिलाएं। और अगर इसमें एक चीज़ है, यूरिया तो बिल्कुल नहीं मिलाना आपको। अगर आप चाहें, बजट तो थोड़ा बढ़ेगा, लेकिन आप चाहें तो इसमें रिजेंट अल्ट्रा ले सकते हैं छः किलो प्रति एकड़ के हिसाब से। रिजेंट अल्ट्रा छः किलो प्रति एकड़ के हिसाब से। उससे ये है कि उसमें फिप्रोनिल पाया जाता है 0.6 परसेंट, जो पौधों की ग्रोथ भी अच्छा करता है। इसमें एक, एक ऐसा पीजीआर पाया जाता है, मतलब कि पीजीआर ही कह दूं मैं, ऐसा ग्रोथ प्रमोटर पाया जाता है जो गोपनीय कर रखती है कंपनी, जिससे पौधे बहुत ही हरे भरे होकर चलते हैं और कोई रोग भी नहीं लगता। फिप्रोनिल रोग को भी रोकता है और पौधों का विकास भी बहुत बढ़िया करता है। तो भाइयों इसे भी मिला सकते हैं। ये आपको रिजेंट अल्ट्रा लेनी है छः किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, और इन शहरों को आप एक जगह मिलाकर खोड़ खोड़ पौधे की जड़ में मिला लगा दें। और अगर आपके यहाँ बारिश नहीं हो रही है तो आप तुरंत उसके पीछे से पानी चला दें। भाइयों मैं गारंटी ले रहा हूँ, इतने बेस्ट रिजल्ट आएंगे आपके गन्ने के खेत में, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट। आप एक बार प्रयोग करें और जब मुझसे बताना कि कमेंट में कि आपके यहाँ इसका कैसा रिजल्ट आया। अगर आपने यूज़ कर रखा है तो मुझसे वो भी कमेंट में बताएं, फ़ोन पे ही बता सकते हैं। अगर आपको एक चीज़ और भाइयों मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि अगर आपको कोई अपना गन्ने का खेत बढ़िया चल रहा है और अपने बहुत ही सस्ते में अच्छी पैदावार ली है तो मैं आपके यहाँ वीडियो बनाने भी आ जाऊँगा, क्योंकि किसान भाई उससे जागरूकता मिलती है और कि सभी किसान भाइयों को पता चलता है कि अच्छे किसानों के यहाँ जो कम खर्चे में अधिक पैदावार लेते हैं, क्या क्या टॉनिक लगाए, जिससे सभी को जानकारी मिलेगी, तो सभी को इससे फ़ायदा होगा। तो भाइयों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, नमस्कार।